दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal, Swara Bhaskar. ये एक अकेली औरत ना कईयों की आंख का कांटा है। वजह आप जानते हैं, क्योंकि ये एक अकेली औरत वो हिम्मत दिखा देती है जितना पूरा का पूरा बॉलीवुड एक साथ नहीं दिखा पाता। हिम्मत सरकार का विरोध करने की, गलत फैसलों में सरकार से सवाल पूछने की। इसीलिए उसे लगातार बदनाम किया जाता है, उसे लेकर भद्दी बातें बोली जाती है। और इस बार भी देखिए, swara Bhaskar को बेफजूल बदनाम किया गया, swara Bhaskar के चरित्र पर लांछन लगाए गए। दुखद यह है कि इसमें दो रुपए के ट्रोलर्स के साथ खुद को संत कहने वाले लोग भी शामिल थे। दोस्तों, कुछ दिन पहले हुआ ये कि न्यूज़ 24 का ये ट्वीट खूब वायरल हुआ, जिसमें लिखा था कि swara Bhaskar हुई प्रेग्नेंट, शौहर फवाद अहमद ने किया कंफर्म, जुलाई में हो सकती है डिलीवरी। इस मशहूर हीरोइन ने फरवरी में ही किया था अपने से आठ साल छोटे फवाद से निकाह। कि ट्वीट सर्कुलेट होना शुरू ही हुआ था कि तुरंत खुद न्यूज़ 24 की तरफ से फेक न्यूज़ अलर्ट ये कहते हुए आ गया कि ये जो स्क्रीनशॉट है ये पूरी तरह से फेक है और न्यूज़ 24 ने ऐसा कोई ट्वीट नहीं किया। यानी चैनल का नाम गलत तरीके से इस्तेमाल करके, फोटोशॉप करके ये पोस्ट सर्कुलेट किया गया। अब क्यों किया गया आप जानते ही हैं, और किन लोगों ने किया वो भी आप जानते हैं। हैरानी इसकी कि ये जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म में है कि न्यूज़ 24 इस पर अपनी सफाई दे चुका है कि ये ट्वीट हमने नहीं किया, न्यूज़ 24 के नाम का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। फिर भी swara Bhaskar के लिए किस तरह के शब्दों का लोगों ने इस्तेमाल किया। खुद को बीजेपी और आरएसएस सपोर्टर बताने वाले श्रीकांत त्रिपाठी स्वरा के लिए कहते हैं, बिग ब्रेकिंग, swara Bhaskar ने साढ़े चार महीने में बालक को जन्म देकर समय से पहले काम पूर्ण करने वाले बॉलीवुड के अक्षय कुमार को दिखाया आईना। और तो और mahant raju das, जो स्वयं अयोध्या हनुमानगढ़ी के महंत हैं, उनका ट्वीट देखिए कितना भद्दा ट्वीट कर रहे हैं। swara Bhaskar ने विवाह के साढ़े चार महीने बाद ही बालक को जन्म देकर समय से पहले काम पूर्ण करने वाले गडकरी जी को दिखाया आईना। गंभीर बात यह है दोस्तों कि ये ट्वीट mahant raju das ने सच जानने के बाद भी अब तक डिलीट नहीं किया है। मतलब mahant raju das जानते हैं कि न्यूज़ 24 का ये पोस्ट जिसे पढ़कर उन्होंने ये ट्वीट किया वो गलत है, वो झूठा है, उसके बाद भी mahant raju das का ये ट्वीट उनके टाइमलाइन में अभी भी है। सोचिए, जिन पवन पुत्र हनुमान ने माता सीता के सम्मान के लिए रावण की लंका जला दी, उनके हनुमानगढ़ी के महंत एक औरत के लिए न केवल झूठी बल्कि घटिया बात लिख रहे हैं। अव्वल तो ये दोस्तों कि एक बालिग औरत किससे शादी करे, कब बच्चा करे, ये किसी महंत या किसी भी इंसान को, कोई आम आदमी को इस पर क्या आपत्ति हो सकती है, किसी को, किसी को इससे क्या मतलब। सोचिए, ऐसे लोग हम सनातनियों को हमारे धर्म पर लेक्चर देते हैं, कितने शर्म की बात है। वहीं इनसे मिलिए, खुद को आरएसएस और बीजेपी का सपोर्टर बताने वाले ये हैं योगी देवनाथ। दोस्तों, योगी देवनाथ उन कुछ लोगों में से हैं जिन्होंने पठान फिल्म का खुलेआम बॉयकॉट किया था। देखिए, योगी देवनाथ अपने नाम से विपरीत राहुल गांधी के लिए कैसे सस्ते ट्रोलर वाली भाषा बोल रहे हैं। न जाने ये लोग अपने नाम के आगे महंत और योगी लगाकर इसके पीछे अपनी कौन सी राजनीतिक महत्वाकांक्षा पूरा करना चाहते हैं। ऐसे लोग हमारी महान सनातन संस्कृति को सुशोभित कर रहे हैं या उसे बदनाम कर रहे हैं। दोस्तों, एक महंत की एक औरत को लेकर ऐसी सोच पर आप क्या सोचते हैं? comment बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को ज्वाइन भी करें और सब्सक्राइब भी।